फ्रेंट्स आज का भाग बहुत ही ज़्यादा इंट्रेस्टिंग है क्योंकि यहाँ पे 001 साथ आ गया है और इस तरह के भाग में अक्सर इस्टुटेंट गरवर कर जाते हैं उन्हें पता ही नहीं लगता कि यहाँ पे जीरो जो उतारता है जब यहाँ पे भाग करने की विषय हमें यहाँ पे जीरो को कैसे भाग लगाना है प्लस यहाँ पे गरवर कर देता है इसको ध्यान से समझिएगा कैसे इस भाग को बनाया जाता है दो मिनिट ध्यान से देख कर है जो साथ आएगा पांच एकम पांच पांच दो नी दस दो बार में साथ से जादा दस आ रहा है साथ तो नहीं आएगा तो हम एक बार लेंगे क्योंकि हमें उससे कम लेना या तो उतना ही तो साथ नहीं आएगा तो हमें पांच लेना पड़ेगा अब घटाएंगे साथ में से हमें पांच घटा देंगे तो कितना बचेगा दो ठीक है अब क्या करेंगे एक जीरो को हम यहां उतारेंगे अभी इसका काम नहीं है अभी इसके बगल वाले संक्या को बगल में उतार देना है कितना होगा बीस अब पांच का पाड़ा पढ़ेंगे चार बार में बीस हो गिया भस ध्यान से समझते जाएए यहाँ पे जीरो में से जीरो गया तो कटेगा दो में से दो गया तो ये भी कटेगा ठीक है अब क्या करेंगे अक्सर यहाँ पे आ करके स्ट्रेंट गलत कर जाते हैं यहाँ पे दीखी क्या करना है यह थो हमने उतार लिया इसका काम खतम अब इसके बगल वाले इस गे को यहाँ पे उतारेंगे ठीक है अब इसे भाग लगाएंगे तो फिर तो पांच ये तो दो ही हो रहा है क्योंकि संक्या इसके पहले जीरो है तो दो होगा अब पांच से तो दो में भाग लगेगा नहीं फिर हमें और एक संक्या उतारना पड़ेगा यहाँ पे आ करके अब फिर हमने एक संख्या और उतरा इसके लिए और एक 0 लगाना पड़ेगा ठीक है याद रखिएगा तीन टों संख्या होता रहेंगे तो हमें डबल 0 लगाना पड़ेगा दो संक्या होता रहेंगे तो एक 0 देना पड़ेगा ठीक है और एक संक्या होता रहेंगे तो एक भी 0 नहीं देना पड़ता है अब 5 का पारा पड़ेंगे 5 एकम अब ये क्योंकि संक्याख से पहले 0 कभी भेलू नहीं होता है तो 25 पांच का पारा पढ़ेंगे 5 पांच पांच 15 ने दस पांच 15 पांच 25 पांच 25 पांच पांच पार में ये 25 कट गया इस परकार से भाग बना आ जाता है वीडियो अच्छा लगाती से लाइक कर सकते हैं हमारे साथ जूरना चाहते हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे धन्यवाद